हेलो एवरीवन, यस, कैसे हो सब लोग? वापस से आप सभी का स्वागत है इस COMPLEX INTEGRATION के सेशन नंबर फोर में। प्रीवियस सेशन में हम लोग ने न्यूमेरिकल की शुरुआत कर दी थी, कॉन्सेप्ट LINE INTEGRAL का ऑलरेडी हम लोग ने पढ़ लिया है। जाके ज़रूर सेशन नंबर वन और टू देखिए और सेशन नंबर थ्री में एक न्यूमेरिकल की प्रैक्टिस करके वापस से इस सेशन में पहुँच जाइए, क्योंकि आज भी एक खतरनाक वाला सवाल आपके सामने रखने जा रहा हूँ। लेकिन ऑब्वियसली उसके पहले मोहब्बत वाले लाइक की ज़रूरत है, प्यार भरे शेयर की ज़रूरत है एंड पकड़ पकड़ के सबसे सब्सक्राइब कराने की भी ज़रूरत है, क्योंकि एजुकेशनल और मोटिवेशनल वीडियोस अपने बाबा के चैनल पे ही आने वाले हैं। और व्हाट्सएप और टेलीग्राम जो ग्रुप ज्वाइन करना बिल्कुल भूलिएगा नहीं, नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में उसका लिंक दे दिया है। चलिए शुरुआत करते हैं आज के सवाल के साथ। ऑब्वियसली LINE INTEGRAL का सवाल है तो इंपॉर्टेंट है और खतरनाक वाला ही सवाल बाबा जी लेते हैं। तो चलिए, evaluate the integral, evaluate the integral, the integral, okay, क्या होता है इंटीग्रल? आ, क्या दिया है उन्होंने और क्या होगा? ओके, इवैल्यूएट द इंटीग्रल, मैं थोड़ा स्पेक्स निकाल के रखता हूँ। इंटीग्रल, इंटीग्रेशन जीरो से लेकर वन प्लस आई, ओके, यहाँ पे दिया गया है x plus, sorry, x minus y plus I x square और यहाँ पे होगा डी जेड, ये उन्होंने प्रोवाइड किया गया है, ठीक है। अ, और दो कंडीशन इन्होंने दिया है, along, along the line from, along the line from, क्या है लाइन देखिए, from z is equal to zero से लेकर z is equal to one plus I, amazing amazing. And second चीज यहाँ पे दी गई है, along the real axis from, along the real axis, the real axis from, axis from, देखिए z is equal to zero से लेकर, से लेकर z is equal to one, and then ये इंपॉर्टेंट है, एंड देन ये बड़ा इंपॉर्टेंट है, then along the line parallel to, and then along the line, the line parallel to, line parallel to, okay question थोड़ा बड़ा है, I knew it, parallel to the imaginary axis, to the imaginary axis, imaginary axis, okay मैं थोड़ा शॉर्ट में लिखा हूँ, फ्रॉम, ये इंपॉर्टेंट है, प्लीज ध्यान देना, z is equal to one से लेकर z is equal to one plus I तक। ओके, तो ये है अपना पूरा क्वेश्चन। बड़े ध्यान से इसको ऑब्जर्व करना पड़ेगा क्योंकि काफी बड़ा और लंबा चौड़ा क्वेश्चन है, तो पढ़ते हैं एक दफा तो मजा आ जाएगा। इवैल्यूएट द इंटीग्रल, इंटीग्रल दे दिया है इन्होंने जीरो से लेकर वन प्लस आई तक, दिक्कत नहीं है sir. Along the line from z is equal to zero से लेकर z is equal to one plus I, okay तो z zero से शुरुआत हो रहा है, इसका मतलब ओरिजिन से वो लाइन की शुरुआत हो रही है और कहाँ तक जा रही है, वन प्लस आई तक जा रही है। तो मुझे पहले वन प्लस आई को प्लॉट करना पड़ेगा, कहाँ पे है वो पॉइंट, और फिर उसके आगे फिर बढ़ना पड़ेगा। ठीक है जी, तो मैं काम कर लेता हूँ, सबसे पहले इनको प्लॉटिंग करा देता हूँ। ठीक है जी, क्या करता हूँ, प्लॉटिंग करता हूँ ग्राफ के ऊपर, तो थोड़ा मज़ा आ जाएगा आपको भी और सॉल्व करने को भी। ठीक है जी, चलो तो ये ज़ीरो है, कोई दिक्कत नहीं है। उस पॉइंट का नाम आप ओ दे दो, जो देना है, जो मर्जी देना है दे दो। ठीक है, एक पॉइंट मैं यहाँ पे कंसीडर कर लेता हूँ, that is one comma one. क्यों वन कॉमा वन? क्योंकि z is equal to, because देखिए यहाँ पे z is equal to x plus i y होता है and that is nothing but one plus i होता है। तो x की वैल्यू वन, y की वैल्यू वन, तो x कोमा y कितना हो गया, वन कोमा वन। कोई दिक्कत, कोई परेशानी बिल्कुल भी नहीं। तो एक काम करा लेते हैं, along the line from z is equal to zero से लेकर यहाँ से यहाँ तक, ठीक है जी, यहाँ से यहाँ तक। तो मैं एक काम कर लेता हूँ, इस पॉइंट को नाम दे देता हूँ ए। ठीक है, पहले फर्स्ट वाला सॉल्व करेंगे, फिर सेकंड वाले के ऊपर जाएँगे। सेकंड वाले की डायग्राम कैसी होनी है मैं बताऊँगा, टेंशन फिलहाल मत लेना, फिलहाल इस डायग्राम की तरफ ध्यान देना। कोई दिक्कत है? बिल्कुल नहीं सर। अब देखिए बड़ा मजा आएगा, अब देखिए बड़ा मजा आएगा। तो एक काम करते हैं, लेट ओ से लेकर A, O A be the line, be the line, line from, from z is equal to zero से लेकर z is equal to one plus i तक। ठीक है, ज़ीरो से लेकर z is equal to one plus i तक, कोई दिक्कत कोई परेशानी नहीं है सर, बिल्कुल नहीं है। देयरफॉर इक्वेशन ऑफ लाइन क्या होगा, देखिए देयरफॉर ये इंपॉर्टेंट है, इक्वेशन ऑफ लाइन क्या होता है, क्या होता है, अब कहाँ से आता है, पहले मैं इक्वेशन ऑफ लाइन बता देता हूँ। That is y is equal to x होगा, क्योंकि it is a straight line, straight line passing from the origin, straight line passing from the origin. तो ये इक्वेशन कहाँ से आया सर, देखिए मैं कॉन्सेप्ट बताता हूँ कहाँ से आया। That is nothing but y two minus y one upon, upon बिल्कुल वही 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 x two minus x one वही कर सकते हो आप, कोई दिक्कत नहीं है। और वो पूरा वाला फॉर्मूला यूज़ करके भी आपको फाइनल आंसर मिल जाएगा। वाई वन माइनस वाई भी आप कर सकते हो। और यहाँ पे वापस से सेम सिनारियो है यार, x two minus x one, वही सेम चीज़। ठीक है, तो इससे आप ये बिल्कुल फाइंड आउट कर सकते हो, कोई प्रॉब्लम नहीं है। वाई टू बोलेगा तो मेरा वन होगा, वाई वन बोलेगा तो मेरा ज़ीरो होगा, कोई दिक्कत है बिल्कुल नहीं सर। तो यहाँ पे इसको पूरा लिख देते हैं एक्स वन माइनस एक्स, ठीक है, एक्स वन माइनस एक्स, ठीक है। तो इससे मुझे वो इक्वेशन मिल चुका है। तो that is y is equal to x, that is what my equation of that particular line, ठीक है, that particular लाइन। तो देखिए यहाँ पे तो मुझे यहाँ पे तो y is equal to x दिखाई पड़ रहा है, देयरफॉर मैं यहाँ पे कह सकता हूँ dy is equal to d x हो गया, dy is equal to d x हो गया। अब मुझे बताना, therefore as z is equal to x plus i y, तो dz क्या बनेगा, dx plus I dy बनेगा, बरोबर dx plus I dy बनेगा। तो देखिए dy के जगह पे I just substitute dx plus I dx, बरोबर। तो dx को मैंने निकाल दिया कॉमन, यहाँ पे रह गया वन प्लस आई। तो dz के जगह पे I can just put it down as dx one plus I. कोई परेशानी है? बिल्कुल नहीं सर। चलिए आगे कराते हैं। देयरफॉर अब आ गया integration I is equal to, बड़े ध्यान से सुनना, इंटीग्रेशन जीरो से लेकर वन प्लस आई यहाँ पे होना है, ठीक है। Next x minus y plus I x square और यहाँ पे होगा d x, sorry d z. ये क्वेश्चन है मेरा, ये क्वेश्चन है सर, ये डी जेड ये दिया गया है। अब y के जगह पे x डालिए, dz के जगह पे अपन ने जो फाइंड आउट किया हुआ है वो डालिए, बिल्कुल मचा देंगे शोर, ठीक है। अब पूरा फंक्शन जो है वो x में टर्न हो जाएगा, तो लिमिट भी किसका आएगा, x का आएगा। गुड वन, लिमिट भी किसका आएगा, x का आएगा। तो चलिए देयरफॉर यहाँ पे क्या बनेगा, I is equal to zero से लेकर वन तक, again in the bracket x minus y है, y के जगह पे x डालेंगे because y is equal to x, that is what my equation of line, ठीक है। तो यहाँ पे करा देंगे, यहाँ पे आ जाएगा बिल्कुल प्लस आई एक्स स्क्वायर और यहाँ पे वन प्लस आई और यहाँ पे हो जाएगा डी एक्स। कोई दिक्कत, कोई परेशानी? बिल्कुल नहीं सर। चलिए तो यहाँ तक विच इज इक्वल टू, इसको सॉल्व कराते हैं, इसको सॉल्व कराते हैं इंटीग्रेशन जीरो से लेकर वन तक, ये एक्स एक्स कट गया, कट गया आई एक्स स्क्वायर और यहाँ पे वन प्लस आई और यहाँ पे डी एक्स हो जाएगा, ठीक है। चलिए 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 इसको मल्टीप्लाई करा देते हैं, क्या मिलेगा चेक करते हैं। इंटीग्रेशन जीरो से लेकर वन तक मल्टीप्लाई करा दो, यहाँ पे हो जाएगा आई माइनस वन और यहाँ पे हो जाएगा एक्स स्क्वायर बाहर और ये डी एक्स। ये सब क्यों किया सर आपने? क्योंकि आई माइनस वन कॉन्स्टेंट है ना, बाहर निकल जाएगा सीधा। ओके, तो ये सीधा बाहर निकल जाएगा और बिल्कुल यहाँ पे हम इंटीग्रेशन कर सकते हैं, that is x cube by three और ज़ीरो से लेकर वन तक, बिल्कुल। तो यहाँ पे आई माइनस वन यहाँ पे करा देंगे one by three minus zero, तो वो वैसे भी फाइनल आंसर मुझे मिलने ही वाला है। तो फाइनल आंसर क्या है, I minus one divided by three. This is gonna to be मेरा फर्स्ट क्वेश्चन का जवाब, ठीक है। फर्स्ट क्वेश्चन क्या था एक बार रीड कर ही लो तो आपको मजा आ जाएगा। Along the line from z is equal to zero से लेकर z is equal to one plus I तक, ये मेरा फर्स्ट था, ठीक है। अब सेकंड क्या है, Along the real axis from z is equal to zero से लेकर z is equal to one, real axis बोलेगा तो x axis, तो x axis के ऊपर 0 से लेकर 1 तक वो जा रहा है, and then along line parallel to the imaginary axis. हाँ, ये बड़ा इंपॉर्टेंट है। तो सर इसकी डायग्राम कैसे आएगी, सर इसकी डायग्राम कैसे आएगी? देखिए सेकंड वाला सवाल हम कर रहे हैं, ठीक है। पहले तो रियल एक्सिस के ऊपर जाएँगे तो सबसे पहले हम है ना डायग्राम को निकाल रहे होंगे, तो टेंशन ही नहीं चाहिए यहाँ पे तो बिल्कुल। तो ये यहाँ पे, ये यहाँ पे, बिल्कुल बिल्कुल बिल्कुल, ओके। अब देखिए अलोंग the real axis उन्होंने कह दिया है, अलोंग the real axis, तो यहाँ से यहाँ तक ऐसे बढ़ेगा वो, ठीक है। तो ये यहाँ तक वन रहेगा, तो ये क्या रहेगा, वन कोमा ज़ीरो, ठीक है। तो अलोंग the real axis ये बिल्कुल समझ गया सर। और line parallel to, line parallel to the imaginary axis बोलेगा तो ये लाइन कहाँ तक जा रही है, बिल्कुल वन से लेकर वन प्लस आई तक। क्वेश्चन पढ़ी है, मैंने बताया था वन से लेकर वन प्लस आई तक। तो एक्स तो मेरा ऑलरेडी वन है ना, तो एक्स तो मेरा ऑलरेडी वन है, तो वाई भी वन तक वो जाएगा। इस प्रकार से वो लाइन क्या होने वाली है, ट्रैवल करने वाली है, लाइक this, ठीक है। तो ये पॉइंट वैसे भी मेरा ए था वन कोमा वन, इसमें कोई टेंशन नहीं है। इस पॉइंट को मैं नाम दे देता हूँ बी चाहिए तो, ठीक है, ये तो मेरा कंफर्म है। ये लाइन ऐसे ही मचा रहे थे हम लोग यहाँ पे, बिल्कुल ये फर्स्ट क्वेश्चन का ही है तो उसमें कोई टेंशन नहीं है। तो इस प्रकार की ये डायग्राम होने वाली है। कैसे इसको सॉल्व करना है बड़ा ध्यान से सुनना यार। Here the first contour, here the first contour, देखिए फर्स्ट कॉन्टूर क्या रहेगा, फर्स्ट कॉन्टूर, कॉन्टूर बोलेगा तो रीजन, ओके, कॉन्टूर बोलेगा तो रीजन। फर्स्ट कॉन्टूर क्या है, contour is OB, OB ना, रियल एक्सिस से वो ट्रैवल कर रहा है, रियल एक्सिस से वो ट्रैवल कर रहा है, तो OB, OB and then segment, and then segment B to A, and then segment B से लेकर ए तक। कोई टेंशन कोई परेशानी नहीं सर, मजा आ रहा है, बी ए तक, ठीक है। तो एक काम करते हैं, देयरफॉर ऑन ओबी, पहले ओबी के लिए फाइंड आउट करेंगे वाई कितना रहेगा। देखिए ओबी बोलेगा तो एक्स एक्सिस है, ओए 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 एक्स एक्सिस है, तो एक्स एक्सिस के ऊपर वाई कितना होता है, जीरो होता है सर, तो वाई हो गया यहाँ पे जीरो, एब्सोल्युटली बन जाओ हीरो। तो देयरफॉर यहाँ पे dy भी मेरा क्या रहेगा, जीरो रहेगा, क्योंकि y zero है तो dy भी तो जीरो होना चाहिए, उसका डेरिवेटिव, बिल्कुल सही जवाब। Therefore as z is equal to, z is equal to x plus I y, ये सबको पता है, dz is equal to dx plus I dy रहेगा। तो dy मैंने अगर जीरो डाला तो यहाँ पे dz बोलेगा तो क्या होगा, dx होगा, dz बोलेगा तो dx होगा। पूरा फंक्शन x में टर्न आउट हो जाएगा, पूरा फंक्शन किसमें टर्न आउट हो जाएगा, x में टर्न आउट हो जाएगा। बिल्कुल सही जवाब। देयरफॉर यहाँ पे इंटीग्रेशन ब्रैकेट में x minus y plus I x square, और यहाँ पे रहेगा बिल्कुल भी D z which is equal to integration zero से लेकर वन तक, x तो वैसे के वैसे, y तो ज़ीरो बनेगा, तो x plus I x square और डी जेड के जगह पे मैंने डाला सिंपली डी एक्स। कहाँ से आया, मैंने ऊपर बताया हुआ है, राइट है जी। बिल्कुल फटाफट से इसको इंटीग्रेट करो, फाइनल आंसर इंटीग्रेट करने के बाद आपका यही आता है, that is one by two plus I one by three. इसको इंटीग्रेट किया तो, तो ये कहाँ से कहाँ तक के लिए था, ऑन ओ बी के लिए था। किसके लिए था, ऑन ओ बी के लिए था। अब मैं बात करूंगा बी ए के लिए, अब मैं बात करूंगा बी ए के लिए जो खड़ा वाला है, ओके जी। तो चलिए on B A, on B A, B A पे देखो x is equal to क्या रहेगा, वन रहेगा, क्योंकि ये line parallel to Y axis है, line parallel to Y axis है, लेकिन शुरू कहां से हुई जनाब, x is equal to one से वो क्या हुई है, शुरू हुई है। तो x is equal to यहाँ पे वन मैंने करा दिया, बिल्कुल। देयरफॉर यहाँ पे क्या होगा, dx is equal to zero हो जाएगा, बिल्कुल भी dx is equal to zero हो जाएगा, तो आपको हीरो बनना पड़ेगा यार यहाँ पे, ठीक है। तो therefore dz is equal to dx plus I dy होता है, तो therefore dz is equal to क्या बना, I dy बना। अब देखो line parallel to y axis से तो integration with respect to y आया, पहले line parallel to x axis से तो integration with respect to x आया था। क्लियर हुई बात, ये समझना बेहद जरूरी है यार, ठीक है। क्लियर हो गई सर, बिल्कुल क्लियर हो गई। तो देखिए देयरफॉर इंटीग्रेशन, यहाँ पे जो भी अपना फंक्शन था वही लिखिए, प्लस आई एक्स स्क्वायर और यहाँ पे d z which is equal to, अब आएगा मज़ा, इंटीग्रेशन ज़ीरो से लेकर वन तक, क्योंकि वो शुरू ही वहाँ से हो रही है, ठीक है। वाई के लिमिट्स की बात कर रहा हूँ मैं, क्योंकि लाइन आ, बिल्कुल खड़ी है ना, लाइन खड़ी है, उसके साथ साथ इंटीग्रेशन भी मैं विथ रिस्पेक्ट टू वाई से करने वाला हूँ, तो लिमिट्स भी वाई का आएगा जनाब, क्या बात है। तो यहाँ पे मैंने करा दिया, तो यहाँ पे एक्स के जगह पे वन डालना है, वाई के जगह पे कुछ मत डालना है, वो तो वैसे ही रहना है, प्लस आई और यहाँ पे डी जेड के जगह पे I D Y आना है, बिल्कुल। चलिए क्या कुछ कॉमन निकल रहा है, क्या बन रहा है, फटाफट से हमें बताई दो। ज़ीरो से लेकर वन तक in bracket minus one plus I minus I Y और यहाँ पे बन जाएगा बिल्कुल भी डी वाई। सिर्फ आई को अंदर मल्टीप्लाई किया, बाकी कुछ नहीं किया है, टर्म्स को रिशफल किया हुआ है, ठीक है। तो बताइए यहाँ पे क्या होने वाला है, absolutely minus one plus I उसका इंटीग्रेशन वाई हो जाएगा, minus I y square by two हो जाएगा यहाँ पे ज़ीरो से लेकर वन तक। इसको सॉल्व करिए, लिमिट्स डालिए, ऑब्वियसली वाई के जगह पे लिमिट्स को डालिए, आंसर आपको मिल रहा होगा minus one plus I by two. तो ये इंपॉर्टेंट है, इन दोनों को मिला के अपने को फाइनल रिजल्ट बनाना है। तो देखिए पहला आंसर तो मैंने बताया one by two plus I by three, second answer अभी अपन ने निकाला, therefore total, total length of contour, length of contour क्या रहेगा, कॉन्टूर क्या रहेगा, देखिए I is equal to one by two plus I one by three, ठीक है, minus one plus I by two. Clear है, बिल्कुल चेक करिए इसका आंसर क्या आने वाला है, minus one by two plus five by six I. LCM लेके प्रॉपरली सॉल्व करिए तब मजा आएगा, अगर आ-, आड़ा टेढ़ा सॉल्व कर दिया तो वाटी लगने वाली है जनाब, ठीक है। तो ये है फाइनल आंसर मेरा बिल्कुल गिवन फंक्शन का स्पेसिफिक कॉन्टूर के लिए। पहले के लिए क्या था वो भी मैंने बता दिया है। अच्छे से इस सवाल को वापस से देखिए क्योंकि इसके आगे आने वाला जो पार्ट है वो इसी के ऊपर डिपेंड रहेगा, इसी प्रकार का रहेगा, पैराबोला के ऊपर रहेगा। तो ज़रूर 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 अपने चैनल के साथ बने रहिए, अपने चैप्टर के साथ बने रहिए, सारे प्लेलिस्ट को रेफर करिए। इंजीनियरिंग मैथमेटिक्स में बिल्कुल तूफान ला देंगे हम लोग, रिवोल्यूशन ला देंगे हम लोग, सिर्फ और सिर्फ आपके लिए। तो चलिए मिलते हैं नेक्स्ट सेशन में, तब तक के लिए bye bye, take care and thank you so much guys.